यानी कि दोस्तों सच में Short Channel अगर आपका है तो आप पर खतरा मंडरा रहा है। दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो आपके साथ भी ऐसा ना हो कि आपके चैनल पर 10 मिलियन व्यूज कंप्लीट हो जाएगा और 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद जब आपका चैनल मोनेटाइज होगा उसके बाद आपका चैनल डिलीट हो जाए। दोस्तों यूट्यूब पर भी बहुत सारे चैनल डिलीट हो रहा है जो कि Short Channel. अगर Short Channel आपका है तो आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे गलती बताने वाला हूं जो कि आपको अपने Short Channel पर बिल्कुल मत करना, नहीं तो अगर आप करते हो तो आगे चलकर जब आपके चैनल पर लाखों में सब्सक्राइबर होगा, मिलियन में सब्सक्राइबर होगा, तो आपका चैनल डिलीट हो जाएगा। दोस्तों यहां पर देख सकते हो, मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन में दिखाता हूं, तो यहां पर देखते हैं एक चैनल है जो कि Short Channel ही था। यहां पर देखते हैं Short Channel है, 27 लाख सब्सक्राइबर इस चैनल पर है। और अभी अगर मैं आपको दिखाऊं इसके शॉर्ट्स वाले सेक्शन पर तो सिर्फ अभी यहाँ पर देखते हैं दो वीडियो है, जबकि इसके चैनल पर कम से कम हजार वीडियो अपलोड था। हजार वीडियो इसने अपलोड किया था शॉर्ट्स वीडियो, लेकिन सारा वीडियो इसने रिमूव कर दिया है। देखो 27 लाख सब्सक्राइबर होने के बाद सारा वीडियो इसने रिमूव कर दिया है। और इसके चैनल के कुछ वीडियोस में 50 मिलियन तक भी व्यूज गया था शॉर्ट्स वीडियो पर, लेकिन फिर भी इस भाई ने अपना शॉर्ट्स सारे वीडियो को ही रिमूव कर दिया है। देखो 1000 से ज्यादा वीडियो इसने अपलोड कर दिया था, लेकिन सारा वीडियो रिमूव कर दिया है, सिर्फ दो ही शॉर्ट्स वीडियो यहाँ पर देख सकते हो। और अभी इसके चैनल पर अगर आप देखेंगे तो लॉन्ग वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं। यानी कि दोस्तों सच में Short Channel अगर आपका है तो आप पर खतरा मंडरा रहा है। आपको जानना बहुत ही जरूरी है कि कौन से ऐसी गलतियां हैं जो कि Short Channel पर करने के बाद आपका चैनल चुटकियों में रिमूव कर दिया जाता है। दोस्तों आज से कुछ दिन पहले मैंने और एक वीडियो बनाया था जहां पर एक भाई मिथिलेश की टेच, उसका भी शॉर्ट्स का चैनल था जिसमें 3 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट था और वो भी चैनल चुटकियों में डिलीट हो गया था। तो दोस्तों इस प्रकार से बहुत सारे ऐसे शॉर्ट्स के चैनल जो कि अभी डिलीट हुआ लेटेस्ट में और बहुत सारे चैनल डिलीट हो रहे हैं। तो आखिर इस भाई ने अपने सारे वीडियो डिलीट क्यों किया? क्योंकि इसको पता चल गया कि आगे चलकर हो सकता है मेरा वीडियो भी डिलीट हो जाएगा और मेरा चैनल भी डिलीट हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों इसके वीडियोस पर बजाय 50 मिलियन 60 मिलियन व्यूज गया था, तो ये क्यों डिलीट करता, अपने सारे वीडियो को क्यों रिमूव करता। लेकिन फिर भी इस भाई को पता चल गया कि आगे चलकर हो सकता है मेरा चैनल ही उड़ जाएगा। अब भाई इसने सोचा कि अगर मैं अपना वीडियो को ही रिमूव कर देता तो मेरा चैनल तो बच जाएगा, तो इसने अपना सारा वीडियो को ही रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो आज की इस वीडियो में आपको चलिए कुछ गलतियां बताने वाला हूं जो कि आप अगर अपने चैनल पर करते हो तो आपको भी अपने चैनल से हाथ धोना पड़ सकता है। कभी भी ये गलती मत करना अगर आप चाहते हो कि शॉर्ट्स का चैनल अगर बनाना चाहते हो, अगर शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले कल का यहाँ पे विनर देख सकते हैं, तो इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में कर दिया हूँ एंड अपना कम्युनिटी पोस्ट में, तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड इसके चैनल को सपोर्ट करो। और दोस्तों नेक्स्ट टाइम अगर आप इन्हें चाहते हो अपने चैनल को प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में आपको एक प्यारा सा कमेंट कर देना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं एक साथ दोनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो दोस्तों अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो सबसे पहला गलतियां जो कि आपको अपने चैनल पर कभी मत करना, ये गलतियां करते हैं लोग वीडियो बनाने का टाइम। दोस्तों ज्यादातर फैक्ट के जितने भी चैनल होते हैं, कार्टून वीडियोस के जितने भी चैनल होते हैं, तो वो क्या करता है कि दूसरे का जो वीडियो क्लिप होता है उस क्लिप को लेता है और अपना खुद का वॉइस ओवर करता है और उसको लगता है कि मैं उसका क्लिप ही ले रहा हूं।
वॉइस ओवर तो खुद का कर रहा हूं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा, अगर आएगा तो कॉपीराइट क्लेम आएगा, मेरा चैनल डिलीट नहीं होगा, मेरा वीडियो डिलीट नहीं होगा। लेकिन ये आपका गलत फहमी है। दोस्तों आज से कुछ दिन पहले जो कि मिथिलेश की टेज, उसके चैनल पर तीन मिलियन सब्सक्राइबर था और वो अपना शॉर्ट्स वीडियो ही डाल रहा था। वो क्या कर रहा था, कार्टून वीडियोस बनाता था और वीडियो क्लिप किसी और का लेता था और खुद का वॉइस ओवर करता था, लेकिन उसको लगातार तीन स्ट्राइक दिया, उसका चैनल रिमूव हो गया और अभी तक रिटर्न नहीं मिला है। तो आप कभी भी ये मत सोचना कि अगर आप किसी दूसरे का क्लिप ले रहे हो, वीडियोस ले रहे हो और खुद का वॉइस ओवर कर रहे हो तो आपका चैनल कभी रिमूव नहीं होगा, आपको स्ट्राइक नहीं पड़ेगा, दे देगा भाई। जो बड़े बड़े क्रिएटर होते हैं, जो बड़े बड़े चैनल होते हैं, जो ब्रांड वाला चैनल होते हैं, बहुत सारे ऐसे कंपनियां होते हैं जो कि उसके चैनल पर जितने भी वीडियोस होते हैं, अगर उसको आप क्लिप लेते हैं, कॉपी करते हैं और अगर अपना खुद का वॉइस ओवर करते हैं तो वो स्ट्राइक दे देता है आगे चलकर। अभी नहीं देगा, जब आपके चैनल पर मिलियन ऑफ व्यूज जाएगा, 20 मिलियन, 10 मिलियन, 30 मिलियन व्यूज जाएगा, तो उस टाइम आपको स्ट्राइक देगा और चुटकियों में आपका चैनल को डिलीट कर दिया जाएगा। तो आप कभी भी ये मत सोचना किसी का वीडियो क्लिप ले रहे हैं, खुद का वॉइस ओवर कर रहे हैं तो वो मेरा मोनेटाइज हो जाएगा, चल जाएगा। आगे चलकर जब आपके चैनल पर अच्छा खासा सब्सक्राइबर बेस होगा, लाखों में व्यूज आएगा, मिलियन में व्यूज आएगा, तब आपके उस वीडियोस पर स्ट्राइक वो दे देगा और खत्म कर दिया जाएगा। तीन स्ट्राइक लगातार देगा, आपका चैनल रिमूव हो जाएगा। तो कभी भी ऐसा गलती मत करना। अब दोस्तों सेकेंड गलती, आप लोग यूट्यूब पर देखेंगे जो बहुत सारे वीडियो होते हैं, तो वीडियो कोई फैक्ट के चैनल में वो बताता है अपने वीडियो, बीच में एक क्लिप ऐड करता है कि बहुत सारे मतलब कुछ गलत दिखाता है वीडियो में, तो बोलता है कि ऐसे लोगों को तो बम से उड़ा देना चाहिए, तो ऐसे लोगों को जान से मार देना चाहिए। तो इस प्रकार अगर आप बोलते हो अपने वीडियो के बीच में, तो ये यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ होता है। अगर आप ऐसे अपने वीडियो में बोलते हो कि ऐसे लोगों को जान से मार देना चाहिए, ऐसे लोगों को बम से उड़ा देना चाहिए, तो आपके उस वीडियोस पर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आएगा और आपका चैनल डिलीट कर दिया जाएगा। तो कभी भी आपको वीडियो के बीच में ऐसा काम नहीं बोलना है, आपको बीच में बिल्कुल भी ये सब चीज आपको बोलना ही नहीं है जो कि कम्युनिटी गाइडलाइन के उल्लंघन करता हो। अब दोस्तों तीसरी गलती जो कि बहुत सारे क्रिएटर करते हैं, जो कि नया चैनल स्टार्ट करता है, शॉर्ट्स वीडियो अपलोड करता है, तो वो करता क्या है, जैसे कि मनोज दे, मनोज भाई अपने चैनल पर कोई एक वीडियो अपलोड किया, मनोज भाई कोई एक वीडियो अपलोड किया तो उसका बीच का क्लिप उठा लेता है, 20 सेकंड का 30 सेकंड का क्लिप उठा करके और अपने शॉर्ट्स चैनल पर अपलोड कर देता है। तो भाई मनोज दे यानी कि मनोज भाई आपको स्ट्राइक नहीं देगा, मैं मान लेता हूं, क्योंकि वो यूट्यूब क्रिएटर को बड़ा करना चाहता है, वो एक यूट्यूब क्रिएटर का गुरु है, तो वो आपको स्ट्राइक नहीं देगा। लेकिन अगर इस प्रकार से मान लीजिए आप कोई और जो चैनल जो ब्रांड है, जैसे कि टी सीरीज हो गया, तो बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े ब्रांड है, बड़े बड़े कंपनियां हैं, अगर उसके वीडियो का क्लिप अगर लेकर आप अपने चैनल पर अपलोड करते हो तो आपको पता है स्ट्राइक मिल जाएगा। अभी नहीं मिलेगा, जब मिलियन में व्यूज जाएगा तो वो स्ट्राइक मिल जाएगा और आपका चैनल चुटकियों में खत्म हो जाएगा। तो कभी भी भाई देखिए, अगर आप अपना शॉर्ट्स वीडियो बनाना चाहते हो तो खुद का वीडियो बनाओ। अगर आप दूसरे के वीडियो पर डिपेंड हो तो कभी भी आपका चैनल जा सकता है। इसमें पूरा रिस्क है। अगर आप दूसरे का कंटेंट अगर कुछ भी करके अपलोड कर रहे हो, चाहे एडिट करके अपलोड कर रहे हो, उसको हल्का यूज कर रहे हो, ज्यादा यूज कर रहे हो, तो हो सकता है आगे चलकर वो आपको स्ट्राइक दे सकता है और चुटकियों में रिमूव हो जाएगा। इसमें बहुत ही ज्यादा रिस्क है भाई। तो आपको कभी भी अगर शॉर्ट्स वीडियो बनाना है तो यहां पर देखिए, शॉर्ट्स वीडियो बनाना है, दूसरे का इमेज यूज करो, दूसरे का फोटोज यूज करो, दूसरे का फोटोज ले लो, या फिर किसी वीडियो का जो क्लिप होता है तो क्लिप मत उठाना, उसके वीडियो से जाकर एक स्क्रीनशॉट उसका इमेज ले लो, उसको लगा सकते हो अपने वीडियोस पर। लेकिन अगर आप किसी का डायरेक्ट वीडियो चले चला रहे हो और खुद का वॉइस ओवर कर रहे हो तो इसमें आपको रिस्क से आगे चलकर आपको स्ट्राइक मिल सकता है और आपका चैनल रिमूव कर सकता है। आप चाहे तो कॉपीराइट फ्री वीडियोस आते हैं, कॉपीराइट फ्री वीडियोस आते हैं, उन सारे वीडियो को डाउनलोड करो और अपने वीडियोस में यूज करो, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन किसी का अगर यूज करते हैं, अगर ये सब गलतियां अगर अपने चैनल पर करते हैं शॉर्ट चैनल पर, तो आपका चैनल कभी भी डिलीट हो सकता है। और बहुत सारे लोग जो ये गलती कर चुके हैं और आज उसका चैनल डिलीट है यूट्यूब पर, और अभी बहुत सारे चैनल डिलीट हो ही रहे हैं, तो कभी भी ये गलती मत करना। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।